नमस्कार मडर मिस्ट्री बोथ वे बर्तमान समयरे देसरो सबुठु बड़ बड़ मिस्ट्री चोद बरसर जियो आरुषिकु मारी लाकिए यहाकड अनर किलिंग ना रिवेंज किलिंग यहाकड बड़ घरर बड़ गुमर कथा ना एक सू चिन्तित शू नियोजित सड़ जं हत्याकारीकोण एते चालाग जे तहाकु धरी पारुनी देसर सबुठु बण तदंदकरी सस्था। हत्याकारीकोण निजो अपराध्र सबु सुराक सफा करी देची। आरुसी हत्याकांडकु नेई हाइकोट को राय परे उठीची एभडी अनेक प्रस्न। ताहेले कोण नोवान किल्ज आरुसी नोब बड़सरो मामोला सोतंत्र सीबियाई अदालात द्वारा आजी बनो कारादंडो हेले निर्दोसरे खलास कले आलाबाद हाइकोट। बहुर चर्ची तो आरुसी हत्याकांड मामोलारे आसी छी आलाबाद हाइकोट को गुरुत पुन्न राय। प्रमाण अभाब्रूर निर्दोसरे खला सुई छन्ती तल्वार दमपती, कोड कही छन्ती जिवु प्रमाण रहीची ताहा अनुजाई तल्वार दमपती कुँ दोसी बोली कुहा जाई पारीबनी, आसंतु जानिबा कोड कही छन्ती अदालत प्रमाण अभाब्रू खला सेले तल्वार दमपती, कोड के दोसी एवे हाई कोड के निर्दोस, सोहलो में 2008 हरू, 12 अक्तोबर 2017, दिर्गो नौ बर्स सरों मामला, केते बले दोसी तो, केते बले निट्दोस और खलास, केते बले बेल, पुनी केते बले जेल, सेसरे अलावाद हाई कोड रू आसे छी बड़ो राय, एमिती राय जहाकू बर्स बर्स धरी अपेख्थ्या करी रही थीले तल्वार दमपती, एमिते को मामलार राय जहाँ अधिको रहस्या मयो करी छी देसरो सबुठू रहस्या मयो हत्या कांड़ो को, आरूसियो हेमराज हत्या मामला, एही रहस्या मयो हत्या कांड़ो उपरू एबेवी हत्या कांड़ो दा, एवे बी जणा पड़ी ने एही दुई जणंकु किये काहीं की हत्त्या कला एवे सीबियाई रो तदन्त उपरे बी उठी छी अंगोले एही मामलारो गुर्त पुर्णो राय प्रकास करी छन्ती अलाबाद हाई कोट गोट कोईच्वंती जेवु तथ्य प्रमाण रही छी ता आधारोरे तल्वार दमपतिंकु दोसी बोली कुहाजाई पारिवना ही तेनु सेमाने प्रमाण अभावरु निर्दोसोरे खलास 26 नभेंबर 2013 ददन्त रिपोर्ट को आधार करी आरुशिंक बापामांकु एही डवल मडर मामलारे दोसी सब्व्यस्त करी थिले सिब्याई रो सोतंत्र अधालतो एथी सह एही मामलारे उभ्यंको आजिवन करादंडरे दन्डित करी थिले सिब्याई कोड को राया आशिवा परे गाजियाबाद रे दासना जेल जाई थिले दल्वार दंपति रायाई परे लागिला एही रहस्यमे अहत्या कांडव उपरू हटी जाई छी परदा आउ बहुचर चित्त हत्या मामलारो दोसींकु मेणी छी सजा तवे एही रायकु नही असंतोस जाहिर कले राजे सो अनुपुर दल्वार अलाबाद हाई कोटरे रायकु चालेंज कले दल्वार दंपति सिब्याई पक्खर उहित्वा तदंत उपरे उठाईले अंगुली एपर की बिना प्रमाणरे दोसी साभ्यस्त करा जाओ थिवा नही अभिजोग कले आरोचिंक बापामा मामलाकु नही कोटरे चालीला सानी सुनानी समस्त पक्ख्यकु टिकीनीकी करी सुनीले हाई कोट पुर्ब कोटरे वित्वा सुनानी सह सीब्याई करित्वा तदंत कु तर्जमा कले 2014 अलाबाद हाई कोटरे चाली थिला मामलार सुनानी दिर्गत इनिवर्शर सुनानी परे 12 अक्टोबर 2017 अरे राय सुनाई छन्ती हाई कोट एई मामलारे तल्वार दमपती विरोधरे बेनिफिट अफ डाउट अर्थात दोसिस अभ्यस्त पाई उपजुक्त प्रमाण नतिवा कोई छन्ते कोट सेही अनुजाई उभ्यमकु मामलारे निर्दोस कहिवाच अहो तुरंत खलास करिवाकु निर्देस देचन्ती हाई कोट मामलार राय आसिवाप परे खुशी प्रकास करिचन्ती तल्वार दमपती अतांक परिवार मन्यपटे ए सबु भीतरे एवेवी सेही बड़ा प्रस्ण असमाही तो रही छे जार उत्तर काहरी पाखरे नाही एवेवी समस्तन को मनारे सेही कोटिय प्रस्ण प्रकुर्तरे कोण घटी थिला से दिन रातिरे आरुची ओहेम राज कुँ हत्या को लाकिये एई रहस्य उपरु केवे परदा हटिवा ताह कोहिवा मुस्किल जा सुचना मिलुछी एई मामला बिरोधरे सुप्रिम कोट जाईपा रेसी बियाई आगोको एही बहु चर्चीत मामला की रूप नेऊची ताकोई ही अपेख्या बियूरो रिपोर्ट एटी भी एई नेऊची अलाबाद हाई कोटरे एही बहु चर्चीत मामलारों राई आसीबा परे विभिन्न महलरे प्रकास मैची प्रतिक्रिया कोट को राय परे न्याव मिली थिवा नेई कही छंती आरोसिंक मा नूपूर तलवार सेई परी राय को नेई संतोस जाहिर करी छंती तलवार दमपतिंको पाईं मामला लढ़ू थिवा आईंजीबी कोट का अब्जर्वेशन सामने जो बात आई वो साफ ओनेरेबल दोनों जजजेज ने ये पाया कि जो भी केस तलवार दमपति के खिलाफ बनाया गया था वो भेबुनियाद था जो एविडेंस पेश गिये थे उनमें कोई दम नहीं था हमारा ये मानना था हमने जो अपील यहां पर 22 सेप्टेंबर 2016 में शुरू करके 17 जनवरी 2017 में खतम करी उस दोरान चार महीने में हम लोगों ने लगबग सुरा अलग अलग सर्क्मस्टैंस के उपर बैस करी और हम लोगों ने ये साबित किया कि एक भी सर्क्मस्टैंस हमारे क्लाइंट्स के खिलाव नहीं बनता था इस कारण बर्ष ओनरेबल डिविजिन बेंच ने हमारे क्लाइंट्स को आज बरी करते हुए पूरी तरी से बाईज़त बरी किया है को जर्वेशन ये था कि इनको गरत रूप से सजा दी गई ये लोग दोशी नहीं थे केवल इस आधार पे कि ये लोग घर में रात में मौजूद थे माता पिता के रूप में इसलिए इने सजा करना पूरा पूरा इनके साथ अन्याय करना है I think it was a perverse judgment by the trial court and it was expected that the Honorable High Court would do justice in this matter. I'm very grateful to the Honorable High Court for having appreciated the evidence, for having recognized the fact that this was an exceptionally perverse judgment passed by the trial court and that the CBI really had no case at all against the Talwars. Very very incompetent prosecution which was followed, which has followed an exceptionally incompetent investigation. इसमें केबलете R.O.C. की हत्यानी रुए है हमराज की फेमली बहुत ही पूर फेमली है तो हमराज की फेमली कभी नी चाहिकी कि उसके पती हत्या करने वाले या इसके माता पिता की हत्या करने वाले जोबी लोग हैं, वो किसी तरीके से बचिपाएं भारती नागरिक होने के नाते माननी हाई कोड के जज्जमेंट का हम स्वागत करते हैं और उन्होंने जो जज्जमेंट दिया वो स्वागत के योग हैं। इसके बारे में अगर CBI को कोई आपत्ती हो ये भी वेचे को कोई आपत्ती हो तो अपील के रास्ते खुले हुए benefit of doubt की clear equitable की बात नहीं आई है तो इसमें ऐसा प्रतीत होता है कि अपील की संभावना है परंद ये शासन प्रशासन का विकल्प है कि उन अपने सविवेक से वो अपील करना चाहेंगे या नहीं करना चाहेंगे अपने सब्सक्राइब आपने सब्सक्राइब ये जानकारी मिल चुकी है कि उनको मानी उचनेयले के द्वारा बरी कर दिया गया है और उनमें अब जो है बिल्कुल वो लोग खुस हैं संतोष्ठा उनका कहना है कि वही हमको अब इंसाफ मिला ये मानी उचनेयले का फैसला कब तक हम तक पहुँचेगा ये इस बारे में तो हम कुछ नहीं कह सकते लेकिन जैसे ही फैसले की कापी डियो कोर्स में हमारे पास पहुँचेगी मानी उचनेयले के आदेश का तत्काल अनपालन सुनस्चित किया जा दो ऑब्जवेशन है एक है कि एविदेंस इंसफिशन्ट है इन ऑस सरकम्स्टांस अनब्रेकबल होना चाहिए इसमें गैप्स है तो यही दो में कारण है जिसके लिए तलवार आज उनका अपील अला हुआ इलाबाद हाई कोट ने एक तरह से CBI की कारणाली पे फटका रहा है और कहा है कि इस तरह से जो लूपोल्स थे क्योंकि जिस तरह CBI की दो टीम आई दोनों टीम ने अलग रिपोर्ट्स दी CBI की पहली टीम थी उसने डॉक्टर तलवार के कमपाउंडर और उनके दो नेबरिंग सर्वेंट्स को पकड़ा लेकिन चुकी चाची नहीं डाली कोई एविडेस नहीं दे पाई इसलिए उनको छूट गए तो क्या यह माना जाए कि CBI ने निर्दोश लोगों को अरेस्ट CBI पिलामने एही बाक्योती रओ अर्थो कोहिला इनकोफोल वर पिलामने एही बाक्योती रहां ची क्याँको अर्थो कास्द युडे लाए अजी भी तीक्याद्स निर्ट कांटी टूर राई चे वम अकर करा निम्बो तेजबॉल बबूल भुली लाभकारी जोड़ी बुटी दान्त कुटी दिर्खाईयोर गरदाना। स्टेस्ट 2017 में शामिल छात्र छात्र आएं, संस्थान में नामांकन के लिए ऐलुजबल हैं। राज एलेक्ट्रोनिक आफर उपरे आफर के बड़ा इपारी सदाशिवरे पान्तु 6% लेस on total value of gold jewelry to gold coin free on purchase of diamond jewelry worth 30,000, one gold coin free on purchase of silver jewelry इपारी सदाशिव जोईलोज चनपत भुभुनेश्वर, स्टेशन स्क्वेर वालेश्वर, सन्वज़ार बरहंपूर आरूसी हत्याकांडकुनेई बड़ो राय, दोसे नुहंती बापामा ताहेले किये मारी छी आरूसी कु, किये से हत्याकारी जिये नाकेदम कलाणी समस्तंकु दिल्ली पोलिस, CBI, तड़कोट्रू हाईकोट, कहा पाखरे ए प्रस्नर उत्तर नाही आरूसी रो हत्याकारी कुनेई भिन्न भिन्न मत, तदन्त समयरे पदाकु आसी छी भिन्न भिन्न तत्या, आसंतु जानी बा, आरूसी मडर कुनेई आसी थी बा, भिन्न भिन्न ट्विस्ट आरूसी रो हिम्राज हत्याकंड मामला, 2008-2009 बडशर लंबात दन्त, एमित्येक हत्याकंड जहा कुनेई सरादेशरे चर्चा, एहाँ परे सरादेशर नजर्ण बिभिन्न समयरे ए घटनारे आसी छी नुँआ नुआ ट्विस्ट केतबले एहाकु अनर किलिंग, तो पूनी केतबले क्वागाला रिभेंज मडर कूनी एहाकु ब्लाइंड केज बोली मी कहीतिला सी बी आई तेवही मामलारे किभली विभिन्न समयरे नुआ नुआ ट्विस्ट आसी तिला आसुन्त नजर्पुपिका हेम्राज उपरे संदेह, शोखल में द्विहच्चार आठे, आरुसीर लुत देह, मिज़ सोईबा घरु मिडिला लागु तिला एहाएका साधारना हत्या कर्ण, सेतवले घरु गाइब तिला चाकर हेम्राज तेनु सभाविक भावरे समस्तन का संध्य असुष्टी हैला हेम्राज उपरे अभिचो गासिला आरुसी को हत्या करी हेम्राज फेरार होई जाई छी एवली अनुमान करी घटनारा तदंत आरंभुकला पोलिस हेम्राज मिलुत देह आनीला ब्लुआ टुईस्ट अरुसी म्रुत देह मिली बार ठीक दिनो को परे मिलीला हेम्राज को ब्लुत देह एहा थिला उरा घटनारे एक बड़ो प्लिस्ट जहाकु पोलिस हत्याकरी भावुत ला तरो म्रुत देह मिली बापरे घटना नेला नुआ मड़ो आरूसी हत्याकंड पालटी गला देस्वरा बहुत चर्चिता डबल भड़द गणामा द्युमरे सिर्षक साजी लाइक हवा आउ आरम्होई गला ए हत्याकंड कुनेई तरक भी तरक एहरी भीतरे किन्तु सबुठु बड़ प्रस्ण आरूसी हो हेम्राज को हत्याक किये एबं कहीं कि कला अनुर किलिंग मामला खरो चाकरो हेम्राज को मृतते हो मिलिवा परे संधेव घर को आसिले आरूसी रब बापा मा निजो सम्मान को रख्या करीवा पाई राजेस तल्वार रही हत्या करी थिवा नहीं सुचना दला पोलिस एह अभीजोगरे राजेस संको गिरफ कला पोलिस एवे पूरा घर्टना अनर किलिंग पाहिं करा जाई थिवा नहीं चर्चाहे होत्वाबले आउकीछी तथनहीं जारी नहीं थाए परकवी तर्थ पूर्व चाकरणको अपरे संदेख एव बहुच चर्चिता मामलार तदंत भार संभालीला सिवी आई पूर्ण इथरे आरप्भेला घर्टनार पुंखानो पुंख तदंत यहारे गुतरे तलवार दंपतिंकर दुई-दुई थर नार्को टेस्ट होई सारी थाए गणमाध्यमर सिरोनामारे नुईतिवाए खबर कु नुआ ट्विस्ट देला पूर्व चाकरणको संप्रुप्ति संदेख पड़ोसिंक चाकर एवं राजेस्क पूर्वातन कमपाउंडोर कु गिरव कराजिवापरे घर्टनारे आसिला नुआ मड़ो सिबियाई टीम रो भिन्न भिन्न जान्च मामलारे प्रथमे सिबियाई बख्यरू अरुन कुमारक नेतुरुतरे जान्चेला साइन्टिबिक प्रमान भितिरे पड़ोसिंक चाकर एवं कमपाउंडोर कु गिरव कला सिबियाई अवी हत्त्याकंड रिवेंज मड़ोर्पाईं होई थिवानेई करागला संदेख थेले सिबियाई रा अन्यो टीम जान्च पेले एथिरे पिता मातांका संपुर्प्य उपरे संदेख हैला थेले घटनाकु पुरा पुरी प्रमान करिवाकु बिलिलानी अबस्यक्य तत्या प्रमान सिबियाई क्लोजर रिपोर्ट दुईबर्श परे मामलारे क्लोजर रिपोर्ट दाखल कला सिबियाई एपरी की सिबियाई घोषणा कला एहाँ एक अंधो मामला बा ब्लाइंड केस एहारी भीतरे कोटरे चालू थाए मामला आउ 26 नभेंबर 2013 सिबियाई कोट तलुआर दमपतिंको दोसी सब्यस्त कले तेवे राय बिरोथरे हाई कोट कले तलुआर दमपति पहियो मुभीरे भिन्न दिका मामला बिचार अल्लाबाद हाई कोटरे चली थाए एहारी भीतरे किछी मुभी बंग पत्री करे एहा कुने जरीड़ हिताई चर्चा तेवे सबुठ्चु चर्चार विस्वा पलटीला अरुसिंग एक काहणी कुने इलिखीत एक पुस्तको मुभी तलुआर एक घटनार तदंत किभली बिभिन्न समयरे दिगहरा हुईतेला तहाकु दर्साहितेला एमुभी ता सहिता पुरा घटना क्रमरे किए दोसी ताकुने इबढाहितेला उस्चु कता एपरिकी मामलाको अधिक गम्भीर भावरे विचार करीबाकु बिभिन्न महलरे चर्चे हाला दिर्खा नव बर्ष परे ए बहु चर्चित मामलार राय सुनाई छन्ती अल्हाबाद धाइकोट बिरोड पूट इटीवी नियूज प्रथमे उतर प्रदेस पोलीस तापरे दिल्ली पोलीस आउ सेसरे सीबी आई पुनी सीबी आई लो गोटी एनुहें दुई दुईटी टीम कले घटनार तदंत दुईटी टीम द्वारा अलगा अलगा मत तड़कोट रू हाइकोट मामलारे आसे छी अनेक सोपान सबुबेले पदाको आसे छी नुवा नुवा रोचक तथ्या आसंतु जानिबा की भणी थिला मामला एबंगे हारा तदंतरा घटना क्रम मैं सोड़ दुई हज्जार आठ जलबाई ब्युहार नुड़ोडा निजो सोईबा घुरु मिलीला अरुसी तलवार्म कम नुत देह मुत शरीर रो बेकरे थिला गभीर ख्यत संदेहो घेरने खरर रो निखोच्या करो हैम राज मैं सतर दुई हज्जार राठ छातो परुम्णिला निखोच हैम राजन कम नुत देह मैं तेश दुई हज्जार राठ अरुसी उ हमराज हत्या अभिजोगरे गिरो फेले अरुसी रो बापा डक्तर राजेस तलवार्म जुन एक दुई हज्जार राठ मामलार तदंत भारो ग्रहन कोला सिब्याई जुन तेरो दुई हज्जार राठ ड्याक्तर तलवार्म को कमपाउंडर कृष्णा बंधु दुरानिंक चाकर राजकुमार और पड़ोशिक को चाकर बिजय मंड़गरों समस्ते ए दुई हथ्या कांडरे अभिजुगता जुलाई बार दुई हज्जार आठ रजयाबाद जेलरू जामेंद्रे मुखुणिले द्याक्तर तलवार्म सेप्टेम्बर बार दुई हज्जार आठ रुष्णा बिजय ओ राजकुमार मुखु तड़ो कोट्रू मिडिला जामिन सेप्टेम्बर 10, 2008 रान नुआ टीम को तदंत धाइथ्व 2009 तदंत आरम्भ कलाई सीविआ रान नुआ टीम डिसम्बर अनवतिरिस तुई हज्जार दोसं सिब्याई मामलाकू बंद करिवाकू रिपोर्ट देला जन्वारी 25 दुई हज्जार एगार सिब्याई रोग क्लोजर रिपोर्ट विरोधरे तलक कोट्रे आव्रेदन कले डाक्तर तल्वार फेब्रारी 9 दुई हज्जार एगार सिब्याई रोग क्लोजर रिपोर्ट को खारोश कले तलक कोट्र तल्वार्दम पत्ती हत्याव प्रमान नस्ट अभिजोग्रे दोसी आरुशीर बापामा राजे सोनुपुर तल्वार फेब्रारी 11 दुई हज्जार एगारो तलक कोट्र समन बिरोथरे हाईकोट गले तल्वार्दम तुद्धे 1220 तल्वार्दम पत्तिङकोः आब्यदन था प्रमान फakahले था लिब्राज। मार्चुने इस दुहज्जार एकार सुप्रीम कोट कले तल्वार्दम्पती सुनानी उपरे सुप्रीम कोटन को रहिता देश जनुवारी छ दुहज्जार बारो सुनानी उपरे थिबा रहिता देश उठाईले सुप्रीम को जुनेगार दुहजज़़ज़ बार गाज़्यवाद्रे सफ़ायक कोट्रे सुरानी आरंभो अक्तवर 2-चर्जर तेरो चुलांतो जवाबब सुव्याब आरंभो नवेंबर 25 दुहचार तेरो सिब्याई स्वतंत्र अदालोत्रे तल्वार दंपत्ती दोसी सप्योस्तों उभय स्वामिय उस्त्रिंकु आजिबन कारादन्र देश जन्वारी 2014 तलक पोटंको राय बुरोधरे अल्लाबाद हैकोट गले तल्वार दंपत्ती दोसी सप्योस्तों आजिबन कारादन्र देश रिपोर्टरे बिरोधाबास थी बारू साने सुनानी सट्टम्बर आठव 2017 मामलारो राय संद्र खित्त रंखेले हैकोट अक्तबर 12 2017 हटनारो नौबर स्थप परे राय सुनाईले हैकोट विरू रिपोर्ट इक भी नियुँग एबे हाई कोट को राय आसी छी दिर्ख दिनारो जेल जंत्रनारो मुक्त हेबे तलवार दमपती किन्तु मुलो प्रस्ण एबे भी अस्व माहीता सेई प्रस्ण हे उची फू केल्ड आरुशी समो हुची आजेरा स्पेशाल रिपोर्ट को एट रोखिमा नमस्कार